हेलो स्टूडेंट्स, ap sabhi ka swagat hai hamare is YouTube channel पर। आज हम लोग readingcampaign की activity sheet number 51 के बारे में बात करेंगे, जिसकी डेट है 22/3/2022। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है और आज की जो क्लास है ये सिक्स टू एट्थ की है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया Mohan Lal divide his field into three nine equal parts. कहने का मतलब एक व्यक्ति था जिसका नाम था मोहन लाल और उसने 9 इक्वल पार्ट्स में अपनी फील्ड को डिवाइड कर दिया जहां पर वो खेती करता था। He grown orange at one part out of 9। उसने 9 पार्ट्स में से एक पार्ट में ऑरेंज को उगाया। आ फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन ऑफ वोल। अब पूरे का अगर हम फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा बेटा वन अपॉन नाइन। क्या हो जाएगा, वन अपॉन नाइन हो जाएगा फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन। इसका मतलब क्या है, 9 में से एक पार्ट के equal. Hence we says Mohan grown a orange area is one by nine. He wrote how much. ठीक है, देखो इसके बाद आपको लिखना है नौ राइट। अब आपको ये क्वेश्चंस लिखने हैं अपनी कॉपी में बेटा, ये याद रखिएगा। Now write at how much area of field does grow mango. कितने एरिया फील्ड में मैंगो ग्रो हुआ है, तो आप देखोगे एक और दो जगह उसने मैंगो को उगाया है। और जब दो जगह मैंगो को उगाया है तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा बेटा टू बाय नाइन। ठीक है, इसका क्या हो जाएगा पहले वाले का two by nine. Which two fruits cover two by nine area field. कौन से दो फ्रूट्स हैं जो कवर करते हैं two by nine area fruits के, तो एक तो देखो मैंगो है और दूसरा क्या है, ग्रेप्स है। तो यहाँ लिख दीजिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, मैंगो एंड ग्रेप्स। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। आगे दिया गया proper fraction. Fraction whose numerator is smaller than denominator. एक ऐसा फ्रैक्शन जिसका न्यूमनेटर जो है वो डिनोमिनेटर, यानी कि डिनोमिनेटर से न्यूमनेटर, यानी ऊपर वाली संख्या छोटी है, तो उस फ्रैक्शन को हम क्या बोलते हैं, प्रॉपर फ्रैक्शन। कहने का क्या मतलब है, एक ऐसा फ्रैक्शन मान लो जैसे नीचे 9 दे दिया गया तो ऊपर 6 ले लिया या 2 ले लिया या 3 ले लिया, यानी 9 से कोई छोटा नंबर अगर ऊपर है तो उसे प्रॉपर फ्रैक्शन बोला जाएगा। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, एक ऐसा फ्रैक्शन जिसका न्यूमनेटर ग्रेटर देन हो डिनोमिनेटर से। जैसे यहाँ पर देखो नीचे 2 है और ऊपर क्या है, 5 है। अब देखो न्यूमनेटर डिनोमिनेटर पहले एक बार समझ लेते हैं होता क्या है। देखो न्यूम मतलब होता है नया, नया यानी ऊपर होती है चीज़ें हमारी, और डिनोम मतलब होता है डाउन, डाउन यानी नीचे, नीचे की संख्याओं को डिनोमिनेटर, ऊपर की न्यूमनेटर कहते हैं। एक ऐसा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, एक ऐसा फ्रैक्शन होता है जिसमें न्यूमनेटर बड़ा हो डिनोमिनेटर से, यानी कि ये वाली ऊपर वाली संख्या नीचे वाली संख्या से क्या होगी, बड़ी होगी।
हमेशा। अब देखो मिक्स्ड फ्रैक्शन की बात कर लो। अच्छा, मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होता है? ठीक, एक ऐसा फ्रैक्शन जो कॉम्बिनेशन हो किसका, वोल नंबर्स का और प्रॉपर फ्रैक्शन का, यानी कि एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें कोई वोल नंबर आ रहा हो, जैसे टेन हो गया, और एक प्रॉपर फ्रैक्शन आ रहा हो, ठीक है, जैसे वन बाई टू हो गया। अच्छा, लाइक फ्रैक्शन क्या होते हैं? एक या उससे ज़्यादा फ्रैक्शन जो सेम डिनोमिनेटर रखते हैं उसे लाइक फ्रैक्शन बोलेंगे, यानी कि जिसमें नीचे की वैल्यू क्या हो, सेम हो, उसे लाइक फ्रैक्शन बोला जाता है। अनलाइक फ्रैक्शन वो होते हैं जिसमें नीचे की वैल्यू डिफरेंट होती है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्या कहा गया है। Let's try write like fraction from the following. जो नीचे दिए गए इसमें से लाइक फ्रैक्शन कौन से हैं? देखो भाई, जो रेड से मैं कर रहा हूँ इनको लाइक फ्रैक्शन की हेडिंग डालकर लिख देना, ठीक है। और जो अनलाइक फ्रैक्शन है वो कौन से हो जाएंगे, जिनको मैंने ग्रीन से सर्किल किया है वो कौन से फ्रैक्शन है, ये हैं आपके अनलाइक। तो हेडिंग डालना अनलाइक फ्रैक्शन और इनको उनके सामने लिख देना, ठीक है। और ये हेडिंग डालना लाइक फ्रैक्शन की, जिनको मैंने रेड से सर्किल किया है। किससे सर्किल किया है बेटा? रेड, लाल रंग से, ठीक है। इनको सबको क्या कर देना, हेडिंग डालना लाइक फ्रैक्शन और इनको लिख देना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्या दिया गया। चलो नीचे मैं आपको लिखवा देता हूँ। देखो नीचे यहाँ पर दिया भी गया, आप चाहो तो लिख लो। जैसे लाइक फ्रैक्शन में क्या हो गया, फोर बाई नाइन हो गया, सेवन बाई नाइन हो गया, वन बाई नाइन हो गया, थ्री बाई नाइन हो गया और सिक्स बाई नाइन हो गया, ठीक। अनलाइक फ्रैक्शन में कौन सा हो गया, सेवन बाई सिक्सटीन हो गया, ठीक है। और क्या हो गया बेटा, सेवन बाई सिक्सटीन, ठीक है, फाइव बाई एट हो गया और टू बाई थ्री हो गया। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। राइट द प्रॉपर और improper fraction from the following. नीचे जो दिया गया इसमें प्रॉपर और इम्प्रॉपर लिखना है। प्रॉपर फ्रैक्शन क्या है, जिसका डिनोमिनेटर छोटा न्यूमरेटर बड़ा, ठीक है। तो देखो, देखो प्रॉपर फ्रैक्शन अभी मैंने ऊपर क्या बताया था, प्रॉपर फ्रैक्शन बताया जिसका न्यूमरेटर छोटा डिनोमिनेटर बड़ा हो, ठीक है। तो देखो ऐसा कौन कौन से हैं, ऐसा है एक आपका फोर बाई सेवन, ऐसा आपका कौन है इलेवन बाई ट्वेल्व, ऐसा आपका कौन है, ठीक है, एट बाई नाइन, ऐसा आपका कौन है फाइव बाई सिक्सटीन। इम्प्रॉपर में कौन हो गया, ठीक है, इम्प्रॉपर में आपका देखो हो गया जाके बेटा, ठीक है, फिफ्टीन बाई आपका नाइन, ठीक, इसके बाद ट्वेंटी थ्री बाई फोर, इसके बाद आपका कौन हो गया बेटा, ठीक है, देखो फिफ्टीन बाई नाइन हो गया, ट्वेंटी सेवनटीन बाई फाइव हो गया, ट्वेंटी थ्री बाई फोर हो गया और एटीन बाई फाइव हो गया, ठीक है। तो fifteen by nine, twenty three by four, seventeen by five और एटीन बाई फाइव, ठीक है। चलो आगे आपकी worksheet क्या है यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।